हेलो दोस्तों, आज Jharkhand gk का पार्ट फोर होने वाला है। पार्ट फोर में हम लोग देखेंगे झारखंड के प्रमुख नदी घाटी परियोजना। इससे पहले दोस्तों, अगर आप पार्ट थ्री नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाकर पार्ट थ्री देख ले। पार्ट थ्री में हम लोग पढ़ चुके हैं झारखंड के प्रमुख जलप्रपात, झील और बांध। दोस्तों, अगर आप झारखंड में कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, हर एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए, जैसे JSSC CGL, Jharkhand SI, jpsc, excise constable, चाहे झारखंड के कोई भी एग्ज़ाम ले लो, Jharkhand gk का एक अलग ही रोल होता है। और अगर आपका Jharkhand gk अच्छा है तो आपका रिजल्ट होना कहीं ना कहीं तय होता है। तो चलिए दोस्तों, आज स्टार्ट करते हैं झारखंड के प्रमुख नदी घाटी परियोजना का पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 191, राज्य की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन नंबर ए बाढ़ नियंत्रण, बी पेयजल, सी चारा उत्पादन, डी इनमें से सभी। तो दोस्तों याद रखिएगा, नदी घाटी परियोजनाओं का उद्देश्य ही होता है बाढ़ नियंत्रण, पेयजल, चारा उत्पादन, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर, इनमें से सभी। देखिए क्वेश्चन नंबर 192, निम्न में से कौन सी भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है जिसका प्रारंभ 1948 में हुआ था? तो दोस्तों एक ही परियोजना था शुरुआत में, न दामोदर घाटी परियोजना। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर। देखिए क्वेश्चन नंबर 193, दामोदर नदी घाटी परियोजना का निर्माण डैश देश की टेनेसी नदी परियोजना के आधार पर किया गया है। ऑप्शन नंबर ए रूस, B Germany, C Britain, D संयुक्त राज्य अमेरिका। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी संयुक्त राज्य अमेरिका। दामोदर नदी घाटी परियोजनाओं के तहत कितने बांधों का निर्माण किया गया है? ऑप्शन नंबर ए छः, बी सात, सी आठ, डी नौ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका दोस्तों ऑप्शन नंबर बी सात बांधों का निर्माण किया गया है। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 195। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 195, तिलैया, मैथन एवं बाल पहाड़ी बांध किस नदी पर स्थित है? दोस्तों याद रखिएगा मैथन बहुत फेमस डैम है, याद रखिएगा मैथन डैम आपका है बराकर नदी में, धनबाद में। बराकर नदी होगा दोस्तों धनबाद में है, यानी सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 196, निम्न में से कौन सा बांध दामोदर नदी पर स्थित है? पंचेत, अय्यर, बेरमो। दोस्तों पंचेत डैम का तो नाम सुने ही होंगे, यानी पंचेत डैम दामोदर नदी पर है ही। इसके साथ ही अय्यर और बेरमो भी दामोदर नदी पर ही है, यानी इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। निम्न में से कौन सा बांध बोकारो नदी पर स्थित है? A Massanjore, B Punasi, C Konar, D Aiyar. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कोनार नदी पर, कोनार बांध बोकारो नदी पर स्थित है। 198 दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत 8 लाख हेक्टेयर में सिंचाई होती है तथा डैश मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाता है। ए 1200, बी 1300, सी 1350, डी 1400। इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए 1200 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 199, स्वर्णरेखा बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण कब प्रारंभ हुआ था? ए उन्नीस सौ अठहत्तर से उनासी, बी उनासी उन्नीस सौ बिरासी से तिरासी, सी उन्नीस सौ पचासी से छियासी, डी उन्नीस सौ उनानबे से नब्बे। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ बिरासी से तिरासी में स्वर्णरेखा बहुउद्देशीय परियोजनाओं का निर्माण किया गया था। क्वेश्चन नंबर 200, स्वर्णरेखा बहुउद्देशीय परियोजनाओं के प्रथम चरण का निर्माण कब पूरा हुआ? दोस्तों ऑप्शन नंबर ए 2000, बी 2001, सी 2002 और डी 2003। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी 2003 को स्वर्णरेखा बहुउद्देशीय परियोजनाओं के प्रथम चरण का निर्माण पूरा हुआ। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर्णरेखा बहुउद्देशीय परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों झारखंड, बंगाल और उड़ीसा। झारखंड, बंगाल और उड़ीसा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका सही दोस्तों। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 202, चांडिल बांध एवं गालुडी बैराज किस नदी पर स्थित है? A Swarnarekha, B Kharkai, C Barakar, D A और बी दोनों। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा चांडिल बांध और गालुडी बैराज स्वर्णरेखा नदी पर स्थित है, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 203, निम्न में से कौन सा बांध खरकई नदी पर स्थित है? खरकई नदी पर स्थित है, याद रखिएगा दोस्तों। A number Massanjore, B Aiyar, C Chandil और डी ईचा। देखिए दोस्तों इसको ट्रिक से याद करते हैं, खरकई, खरकई लास्ट में ई है और ईचा, ई, ईचा में भी ई है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी ईचा। यानी कौन सा बांध खरकई नदी पर स्थित है? न ईचा बांध खरकई नदी पर स्थित है। दोस्तों याद रखिएगा, ई से याद रखिएगा और ई से याद रखिएगा ईचा। नेक्स्ट क्वेश्चन 204, स्वर्णरेखा परियोजनाओं के तहत हुंडरू जलप्रपात से डैश मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 120 मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है स्वर्णरेखा परियोजनाओं के तहत हुंडरू जलप्रपात से।
कोनार सिंचाई परियोजना किस जिले में स्थित है? दोस्तों याद रखिएगा कोनार सिंचाई परियोजना, तो कोनार सिंचाई परियोजना है दोस्तों हजारीबाग में। दोस्तों छः, दोस्तों ध्यान दीजिए, कोनार सिंचाई परियोजना का लाभ किन जिलों को मिला है? A Hazaribagh, B Bokaro, C Giridih, D इनमें से सभी। तो दोस्तों याद रखिएगा कोनार सिंचाई परियोजना का लाभ इन तीनों जिला को मिला है, हजारीबाग, बोकारो, गिरिडीह, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अजय बैराज परियोजना कहाँ स्थित है? A number Bokaro, B Deoghar, C Dumka, D B और सी। तो याद रखिएगा दोस्तों आपका अजय बैराज देवघर और दुमका दोनों जगह स्थित है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा बी और सी, देवघर और दुमका। क्वेश्चन नंबर 208, गुमानी बैराज परियोजना कहाँ स्थित है? A Jamtara, B Dumka, C Sahibganj, D Deoghar. तो याद रखिएगा दोस्तों गुमानी बैराज परियोजना साहिबगंज जिले में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 209, निम्न में से किस जिले को जुमानी बैराज परियोजना के तहत सिंचाई हेतु सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों पाकुड़ को। क्वेश्चन नंबर 210, क्वेश्चन नंबर 210, पुनासी जलाशय परियोजनाओं का निर्माण डैश जिले के पुनासी गांव के पास बांध का निर्माण कर किया जा रहा है। Option number A Dumka, B Deoghar, C Chatra, D Sahibganj. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों देवघर। अमानत, क्वेश्चन नंबर 211, अमानत अमानत बैराज परियोजना का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? A Deoghar, B Gumla, C Palamu, D Koderma. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अमानत बैराज परियोजना का निर्माण पलामू जिले में किया जा रहा है। अमानत बैराज परियोजना के पूर्ण होने पर इसे डैश हेक्टेयर भूमि में सिंचाई की सुविधा प्रदान की जाएगी। ऑप्शन नंबर ए बीस हज़ार, बी तेईस हज़ार, सी पच्चीस हज़ार, डी सत्ताईस हज़ार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी पच्चीस हज़ार, यानी अमानत बैराज परियोजना के पूर्ण होने पर इसे पच्चीस हज़ार हेक्टेयर भूमि में सिंचाई की सुविधा प्रदान की जाएगी। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 213, उत्तरी कोयल जलाशय परियोजना का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? A Garhwa, B Chatra, C Pakur, D Lohardaga. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों गढ़वा। क्वेश्चन नंबर 214, उत्तरी कोयल जलाशय परियोजना का लाभ गढ़वा के अलावा किस जिले को प्राप्त होगा? A Chatra, B Palamu, C Giridih, D Sahibganj. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B Palamu. Next question 215, किस परियोजनाओं के डूब क्षेत्र में बेतला राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? A Amanat barrage, B Gumani barrage, C उत्तरी कोयल जलाशय, डी अजय बैराज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी उत्तरी कोयल जलाशय में डूब क्षेत्र बेतला राष्ट्रीय उद्यान स्थित है।
देखिए क्वेश्चन नंबर 216, बटेश्वर स्थान गंगा पंप नहर योजना झारखंड एवं किस राज्य की संयुक्त अंतर्राष्ट्रीय योजना है? A Bengal, B Bihar, C Chhattisgarh, D Orissa. तो इसका सही आंसर हो जाएगा बिहार। क्वेश्चन नंबर 217, बटेश्वर स्थान गंगा पंप नहर योजना का लाभ झारखंड के किस जिले को प्राप्त होगा? A Garhwa, B Gumla, C Godda, D Giridih. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों गोड्डा।